हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu.com में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो आज मैं लेकर आई हूँ besan dhokla की रेसिपी, जो कि एक बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम ढोकला सिखाइए, तो आज मैं लेकर आई हूँ इजी तरीका कि किस तरह से आप बेसन का ढोकला घर पे बना सकते हैं और बहुत कम टाइम लगता है और बहुत ही ज़्यादा ये स्पंजी और जूसी ढोकला बनता है, बिल्कुल मार्केट की तरह। तो इसे आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं कम टाइम में, और सारी टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगी कि किस तरह से आप ये स्पंजी ढोकला बना सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया है, इसके अंदर मैं ऐड करूँगी बेसन। ये बारीक वाला बेसन है जो हम घर में यूज़ करते हैं, ये वही बेसन है। अब मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून के करीब नमक या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग। हाफ टी स्पून मैं यहाँ पे हल्दी डाल रही हूँ। हल्दी आपको ज़्यादा नहीं डालनी है क्योंकि इससे फिर ये लाल पड़ जाएगा। बहुत ही कम हल्दी डालें। एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पर चीनी ऐड की है। अब मैं इसमें नींबू का रस ऐड करूँगी चार चम्मच। जो घर के चम्मच होते हैं उससे मैं यहाँ पे चार चम्मच नींबू का रस ऐड कर रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी ऐड ना करें, पहले थोड़ा सा पानी ऐड करें और इस तरह से मिक्स करें, नहीं तो इसकी जो गुठलियाँ हैं वो ख़त्म नहीं होंगी अगर आप एक साथ ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे। तो मैं यहाँ पर हैंड विस्क का इस्तेमाल कर रही हूँ, अगर आपके पास हो तो इस तरह से इसे बीट करें। इससे क्या होता है, इसके लम्स बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं और ये काफ़ी स्मूथ बन जाता है। इसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इस हमें बैटर जो तैयार करना है वो करना है मीडियम कंसिस्टेंसी का, ना बहुत ज़्यादा पतला और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा। तो यहाँ पे इस चीज़ को हमें बहुत ध्यान रखना है। अगर आपका बैटर पतला हो गया तो भी आपका ढोकला अच्छा नहीं बनेगा, अगर गाढ़ा हो गया तो भी वो नहीं फूलेगा। तो हमें मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार करना है और आपको मैं दिखाती हूँ किस तरह का बैटर। ये देखिए, जब मैं इसे गिरा रही हूँ तो आसानी से गिर रहा है। तो अगर गाढ़ा होगा तो भी वो अच्छे से नहीं फूलेगा और पतला हो गया तो भी वो बिखर जाएगा। तो इस तरह का मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार करना है। इसे हम ढककर रख देते हैं और तब तक हम बाकी की चीज़ें तैयार कर लेते हैं। तो हमें इसे स्टीम करना है, इसलिए मैं यहाँ पर कढ़ाई में डाल रही हूँ एक गिलास पानी और इसके अंदर कोई भी आप कटोरी वगैरह या इस तरह की जाली हो वो रख सकते हैं। इसे हम कवर कर देंगे और हाई फ्लेम पे हम पानी को बॉयल होने देंगे।
यहाँ पे मैंने इस तरह का बेकिंग टिन लिया है। आपको स्टील का अगर आपके पास इस तरह का डब्बा पड़ा हो तो वो भी ले सकते हैं और इसे मैं ऑयल से ग्रीस कर लूँगी ताकि जो ढोकला है वो आसानी से निकल जाए। तो ज़रूरी नहीं आपको बेकिंग टिन ही लेना है, आप कोई स्टील का रोटी का डब्बा वगैरह होता है वो उसमें भी बना सकते हैं। अब हम अपना बैटर चेक कर लेते हैं। तो बैटर हमारा सेट हो गया है। ये देखिए कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी है, मीडियम कंसिस्टेंसी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी इनो। तो आप चाहे तो इनो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे वन टीस्पून के करीब मैं ये इनो ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, ऐसा ना हो कि कहीं मिक्स हो जाए और कहीं ना हो। और इनो डालते ही आप देखेंगे ये जो बेसन है वो फूलना शुरू हो जाएगा, झाग बनने शुरू हो जाएंगे इसके अंदर। और इनो को अच्छे से मिक्स करना है पूरे बैटर में। और इस इनो ऐड करने के बाद आपको मिक्सचर को रखना नहीं है, तुरंत आपको इस टिन में डालना है। अगर आप रख देंगे तो आपका ढोकला नहीं फूलेगा। तो यहाँ पे मैंने पूरा मिक्सचर डाल दिया है इस बेकिंग टिन में। अब इसे हम रख देते हैं कढ़ाई में। तो कढ़ाई चेक कर लेते हैं। यहाँ देखिए काफ़ी अच्छे से स्टीम बन रही है। हमें ढोकला को स्टीम करना है तो इसलिए बहुत ध्यान से रखिएगा क्योंकि काफ़ी गर्म है इस टाइम। तो हम इसे ढक देते हैं और इसे हम मीडियम फ्लेम पे 10 से 12 मिनट के लिए पकने देंगे। जब तक कि अच्छे से पक ना जाए तो हम चेक करके भी देखेंगे। तो यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं। मैं एक बार इसे चेक कर लेती हूँ कि हमारा ढोकला पका है या नहीं। तो आप चाकू से भी चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ पर स्क्वायर से चेक कर रही हूँ और हल्का सा बैटर लगा हुआ आ रहा है, करीब करीब ये पक गया है। मामूली सा बैटर मुझे नज़र आ रहा है स्क्वायर में, तो मैं इसे दो मिनट के लिए और ढककर पकने दूँगी। तो 12 मिनट हो चुके हैं यहाँ पे और मैं इसे एक बार फिर से चेक कर लेती हूँ। तो अब ये बिल्कुल क्लीन आ रहा है स्क्वायर। अगर इसमें बैटर लगा हुआ आए तो आप इसे थोड़ी देर और पका लीजिए। अगर ये क्लीन आ रहा है इसका मतलब आपका ढोकला पक चुका है। और इसे बहुत ही ध्यान से निकालिएगा क्योंकि ये गर्म है। तो यहाँ पे मैंने इसे निकाल लिया है, ये काफ़ी गर्म है तो इसे मैं ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी और जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसे हम निकालेंगे। तब तक हम यहाँ पे एक तड़का तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून ऑयल और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है। वन टीस्पून मैंने यहाँ पर डाले हैं सरसों के दाने और सरसों के दाने को हम जब तक ये क्रैकल ना हो जाए तब तक बाकी चीज़ें नहीं डालेंगे। तो इसे पहले इस तरह से क्रैकल होने दें, आपको आवाज़ आएगी चटकने की। तो जब ये अच्छे से चटक जाए इसके बाद मैं इसमें डालूंगी चार से पाँच हरी मिर्च, जिसे मैंने बीच में से दो टुकड़े कर लिए हैं, बीच में से आधा आधा कर लिया है। इसे हम फ्राई कर लेंगे हल्का सा।
इसके बाद मैं इसमें डालूँगी एक गिलास पानी, क्योंकि हमें यहाँ पर चाशनी तैयार करनी है ढोकले के लिए और ढोकला काफ़ी ज़्यादा जो चाशनी अब्जॉर्ब करता है। अब मैं इसमें डालूँगी दो चम्मच चीनी। चीनी हमने ढोकला बैटर में भी डाली थी, इसमें भी डालेंगे क्योंकि यहाँ पे चाशनी तैयार कर रहे हैं और यहाँ पे तीन से चार चम्मच मैंने नींबू का रस ऐड कर दिया है। और थोड़ा सा पानी मैंने और ऐड कर दिया क्योंकि ढोकले में काफ़ी चाशनी अब्जॉर्ब होती है तो इसे हम पकने देंगे जब तक कि चीनी अच्छे से घुल ना जाए। तो यहाँ पे जो चीनी है वो अच्छे से घुल चुकी है तो हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस चीनी घुल जाए इतना ही पकाना है। लास्ट में मैं इसमें ऐड कर दूँगी हरा धनिया, जिससे कि देखने में ढोकला बहुत ही सुंदर लगता है। अगर आपके पास कड़ी पत्ता हो तो वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम ढोकला चेक कर लेते हैं। ढोकला हमारा ठंडा हो गया है और ये देखिए अपने साइड्स को इसने अपने आप ही छोड़ दिया है। तो जब ये पक जाता है, इसकी साइड्स खुद ब खुद निकल जाती हैं। अब इसे हम पलट लेते हैं, निकाल लेते हैं और आपको ढोकला दिखाती हूँ कैसा बना है। तो इसको दबा के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना ज़्यादा ये स्पंजी ढोकला बना है। तो इनो डालने की वजह से ये जो ढोकला है वो बहुत ही अच्छा बनता है, बहुत ही ज़्यादा स्पंज आता है इसके अंदर। और अगर आप इनो नहीं डालना चाहते तो आप one fourth teaspoon baking soda और हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर मिला दीजिए, मिला देना और उससे भी बहुत अच्छा ढोकला बनता है। तो इसके मैं पीसेस कट कर लेती हूँ इस तरह से और आपको दिखाती हूँ। देखिए कितने बढ़िया पीसेस कट हो रहे हैं। तो अगर ये ढोकला नहीं फूला होता तो ये बहुत अच्छे से कट नहीं होता और बिल्कुल जम जाता अंदर से, बिल्कुल भी इसमें स्पॉन्ज नहीं आता। और अगर इसका हमने बैटर पतला रखा होता तो ये बिखर जाता काटने पे। तो इसलिए आपको जो बैटर है वो मीडियम कंसिस्टेंसी का बनाना है, तभी आपका ढोकला स्पंजी बनेगा। तो यहाँ पे ये देखिए कितने अच्छे से ये पीसेस कट रहे हैं, क्योंकि ये ढोकला बहुत ही ज़्यादा स्पंजी बना है। तो जितने बड़े पीसेस हमें काटने हैं उतने बड़े पीसेस हम इस तरह से काट लेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया पीसेस कट रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा आराम से। ये देखिए ये मैंने सारे पीसेस कट कर लिए हैं। अब मैं एक पीस आपको दिखाती हूँ, इसमें कितना अच्छा स्पॉन्ज है, बहुत ही बढ़िया। ये देखिए आपको दबा के दिखाती हूँ, बहुत ही ज़्यादा स्पंजी है। जैसे मैं इसे प्रेस कर रही हूँ ये वापस आ जा रहा है, बिल्कुल स्पंज की तरह। जब हम स्पंज को दबाते हैं तो वो वापस आता है दबाने पे। तो जब आपका ढोकला एकदम स्पंजी बनेगा तो आप इसे प्रेस करेंगे तो ये वापस आ जाएगा। इससे पता लग जाता है कि आपका ढोकला बहुत ज़्यादा स्पंजी बना है। अगर ये वापस नहीं आ रहा है तो इसका मतलब ये स्पंजी नहीं है। तो अब हम इसमें चाशनी ऐड कर देंगे, जो हमने चाशनी तैयार करके रखी थी।
तो यहाँ पे जो चाशनी हमने तैयार करके रखी थी वो इस तरह से हम डाल देंगे। जो बेसन होता है वो काफ़ी ज़्यादा चाशनी को अब्जॉर्ब करता है, तो इसलिए मैंने थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बनाई है। पहले हम थोड़ी डालेंगे जितनी ये अब्जॉर्ब कर ले, और थोड़ी देर बाद जब ये सारी चाशनी अब्जॉर्ब कर लेगा उसके बाद बची हुई चाशनी हम फिर से डालेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम डाल देंगे और हमेशा पहले पीसेस कट कर लें, उसके बाद ही चाशनी डालें ताकि सारे पीसेस अच्छे से चाशनी को अब्जॉर्ब कर लें। अगर आप बिना कट किए हुए डालेंगे तो चाशनी अंदर तक नहीं जाएगी। तो ये देखिए कितना बढ़िया हमारा ढोकला तैयार हुआ है। तो जब आपको इसे सर्व करना हो, आप इसे बना के पहले फ्रिज में रख दीजिए और ये ठंडा ठंडा बहुत अच्छा लगता है। तो गर्म में उतना टेस्ट नहीं आता है, जब इसे आप फ्रिज में से ठंडा ठंडा निकाल कर खाएंगे तो बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो इस तरह से मैंने ये सारी चाशनी डाल दिया। थोड़ी सी मैं बचा लूँगी ताकि जब ये सारी चाशनी एब्जॉर्ब कर ले उसके बाद मैं बाकी बची हुई चाशनी इस पर डाल दूँ। तो ये देखिए हमारा बढ़िया सा मार्केट जैसा ढोकला बिल्कुल रेडी हो गया है। ट्राई करिएगा और मुझे लिख के बताइएगा, आपके जो कमेंट होते हैं उनका मुझे इंतज़ार होता है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।